हमने गाया हे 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 हे, इसमें हे हे ऐसा कुछ आया, आप बोलते हैं नाक से गाया तो क्या मैं कुछ नहीं कर सकता इसको, तो एग्जाम। मेरे जैसा नहीं मिलेगा मेरे बाद जमाने में, उमर तेरी ढल जाएगी मेरा इश्क़ भुलाने में। ये वो सिंगर ना ना ना, उनका कोई मनमती सिंगर होगा या उनके लॉबी में जो सिंगर्स है उस सिंगर को बोलेगा कि इससे गवा।
और ये लोग कौन होते हैं? प्रोड्यूसर्स, डायरेक्टर्स, एक्टर।
सबका अलग अलग, सब आपका सबका अलग अलग लॉबी है भैया, आपका अलग अलग गोला है एक एक। दोस्त लोग मेरे को केदार केदार बोल के मजाक उड़ाते थे, अरे केदारनाथ आ गया, केदारनाथ आ गया। ये घर में सानू सानू सब बोलते थे, छाना से छानू हुआ, छानू से सानू हुआ।
लेकिन सानुदा, आप ये मानेंगे कि आप लकी रहे क्योंकि क्योंकि हाँ, you are you are what sixty six now, sixty eight.
बहुत ही ऊपर वाला ने मेरे को बहुत भाग्य दिया। Now sixty eight. पढ़ाई में पिताजी का जो लिमिटेड अर्निंग था उसमें हम लोगों को वही सरकारी स्कूल जैसा होता है वैसा स्कूल में पढ़ाया एंड बस उसमें तो आप पूछो ही मत कि क्या सिस्टम है क्या नहीं है। फिर भी जहाँ तक हो सका पढ़ा। हाँ हाँ,
आपका एक इंटरव्यू देखा जिसमें आप ये कह रहे हैं मुझे लोग प्यार तो बहुत देते हैं लेकिन इंडस्ट्री में काम नहीं देते।
हमें बुलाने के लिए एक म्यूजिक डायरेक्टर के अंदर उतना दम होना चाहिए कि वो Kumar Sanu जैसा गाना बनाए, पहली बात तो ये है। दूसरी बात, उसके अंदर इतना गट्स होना चाहिए कि वो Kumar Sanu को गवाए। आप बात को समझा करिएगा। तीसरी बात यह है कि Kumar Sanu को गवाने के लिए उनको पेमेंट देना पड़ेगा। That is the main criteria कि हर हफ्ता दस दिन में मेरा एक नया गाना आएगा youtube चैनल में, तो I have to make that song and उसका वीडियो सब कुछ करना पड़ना पड़ता है।
अरे वाह, अरे वाह, हाँ
ऊपर से हमारा जो रिकॉर्डिंग्स होता है, जो नेचुरल रिकॉर्डिंग, उसका भी डेट होता है।
हाँ, करेक्ट।
कम से कम हफ्ते में चार गाना तो मैं गा ही लेता हूँ। तो सोचो ये हमको करना पड़ता है, वो करना पड़ता है। It is the golden era of music industry, for music industry.
तो सानुदा, बहुत सारे लोग हैं वो इसको नहीं मानेंगे, वो कहेंगे सबसे पुअर ड्रेसिंग सेंस, सबसे बकवास फिल्में और बिल्कुल एक जैसे गाने, एक ही जैसा लय।
No no नो, ये कंप्लीटली रॉन्ग। बहुत बदसूरत आजकल का जो होता है, बहुत बदसूरत हीरो भी आ रहा है, बहुत बदसूरत हीरो भी आ रहा है, बहुत बदसूरत हीरोइन भी आ रहा है।
अरे बाप रे।
बट उस समय एक प्रॉपर हीरो, एक प्रॉपर हीरो का वॉइस, एक प्रॉपर कॉम्पोजिशन, तो आपको चार जनरेशन जब ये गाना सुनते रहते हैं तो मतलब इसको गोल्डन एरा नहीं बोलेंगे तो क्या बोलेंगे आप? तो ऐसा कोई एरा दिखा दीजिए जिसको पांच जनरेशन चार जनरेशन सुन रहा है, हजारों गाना आपको दिखा देंगे। फर्स्ट टाइम देखा तुम्हें हमको गया, सेकंड टाइम में लब कहां, जिंदगी की तलाश में हम मौत के कितने पास, एक काली काली आंखें, अरे मैं तो रास्ते से जा रहा था। तो आपको वर्सेटाइल होना पड़ेगा भैया, जितना भी आप बोलो। श्यामा संगीत, नजरुल सॉन्ग, टेगोरदा, द्विजेंद्र गीति, पल्ली गीति, फोक सॉन्ग, बाउल सॉन्ग, माजी का गाना, तर्जा।
हम्म
तर्जा होता था पहले, कवि का लड़ाई होता था ना, एक कवि दूसरे कवि से, वो हमारे बंगाल में भी था भयंकर, वो भी मैंने गाया।
हम्म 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 हम्म। अरे वाह।
म्यूजिक के पैसे से फिल्म बना लेते थे, इतना पैसा म्यूजिक से मिलता था। आज अगर कोई कंपनी आपको दया करेगा कि आपका म्यूजिक चलिए, आपका म्यूजिक मैं ले लेता हूँ, आप इतना रखिए advertisement के लिए और प्रमोशन के लिए इतना पैसा चाहिए, मतलब म्यूजिक भी दो साथ में ये सब पैसा भी दो, तो कहाँ से अच्छा बनेगा म्यूजिक, आप बताओ ना।
तो देवियों सज्जनों, गायक जिनकी मधुर आवाज चार दशकों तक लोगों के दिलो दिमाग पर राज करती हैं और अभी भी कर रही है, Kumar Sanu जी, आपका बहुत बहुत स्वागत the रेड माइक में।
जी जी नमस्कार नमस्कार
बनारस में हैं आप, बनारस में आपने बाबा विश्वनाथ की आरती देखी, आपने आपके जो कदरदान हैं यहाँ पर उनसे आपका उनकी उनसे आपकी रूबरू हुई,
जी। हाँ हाँ जी।
कैसा महसूस हो रहा था उस समय? मैं देख रहा था खास तौर से बाबा विश्वनाथ में तो आप बहुत भावुक हो गए।
हाँ, क्योंकि एक इतना चार डिकेट में कभी भी मैं आके इस तरह से पूजा या इस तरह से जो उनका जो श्रृंगार करना शिव जी का, ये सब मैंने कभी देखा नहीं था। तो ये इस बार आके मैं अपने आंखों से वो सामने बैठ के देखा कि किस तरह से उनको सजाया जाता है, किस तरह से एक मन में एक विश्वास बहुत ज़्यादा पैदा हो रहा था उस समय, बहुत ज़्यादा विश्वास कि भाई हाँ कुछ तो हो रहा है अंदर, एक पता नहीं क्या हो रहा था लेकिन कुछ तो हो रहा था।
हम्म
तो एक बहुत ही बहुत ही एक मतलब सुखद फीलिंग्स हो रहा था कि भाई मेरा एक सपना पूरा हो गया, ऐसा लग रहा था कि।
हम्म हम्म
लेकिन I was so happy yesterday and आज भी मेरा रुद्राभिषेक हुआ, पूजा किया, आप देखे होंगे तिलक विलक लगा हुआ है।
हम्म हम्म
तो डेढ़ दिन खाली पूजा पाठ में ही गया। मैं जिस काम के लिए आया था एक्चुअली गुरुजी के पास, वो अवार्ड फंक्शन के लिए, वो अवार्ड तो मैंने लिया ही, कोई बात नहीं, लेकिन साथ में ये हमारा ऊपरी पावना हो गया।
हम्म हम्म Kumar Sanu जी, ये जो चालीस साल का आपका सफ़र है और वो अभी भी निरंतर चल रहा है, आ, इसको जब आप ऐसे कभी कभार बैठ करके सोचते होंगे कि मैंने कहाँ शुरुआत की, सन नवासी से आपकी शुरुआत हुई थी नाइनटीन एटी नाइन, वहाँ से लेके अब तक और एक यात्रा जो चलती ही चली जा रही है, उसको आप किस तरीके से देखते हैं? मतलब वो चार चार दशकों को आप किस तरीके से परिभाषित करेंगे?
नहीं ठीक है, परिवर्तन हमने परिवर्तन भी देखा है चार दशक में, लेकिन क्या है कि आ, हर एक कलाकार का ही एक स्ट्रगल पीरियड होता है, एक सुखद टाइम आता है, फिर थोड़ा सा आ, अलग होते हैं, फिर थोड़ा सा फिर आता है सुखद टाइम। ये अप्स अप्स एंड डाउन्स जो है ये तो चलते ही रहते हैं।
हम्म
लेकिन मैंने इस चीज़ को भरपूर एंजॉय किया, जिसको कहते हैं कि एक जो कैरियर, मेरा लंबा कैरियर था, उसमें मैं मेनली मेरा एंजॉय एंजॉयमेंट जो था वो है हमारा आ, सुनने वाले और जो दर्शक श्रोता जो है उनके वजह से मैं इस, इस लाइफ को एंजॉय कर पाया, because of them.
हम्म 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 Hmm
Because वो जिस तरह से हमें हौसला बढ़ाते थे, जिस तरह से हमें वो उत्साहित करते थे, वो जिस जिस तरह से वो हमारा हमारा प्रशंसा करते थे, तो इसमें ना एक दिन ब दिन चाह बढ़ता गया कि और बेटर क्या करूँ, और बेटर क्या करूँ।
हम्म हम्म हम्म
तो ये सब चीज़ों में बीत गया चालीस साल, ये सब चीज़ों में बीत गया और इस इसमें ही हम बिजी रहे, इसमें ही हम खुश रहे।
हम्म हम्म हाँ।
कभी कभार दुख भी हुए, ऐसे कोई बात नहीं है, वो तो होते ही है सब कोई। आ, मामी का डेथ हो गया, डैडी का डेथ हो गया हमारे आंखों के सामने। वो लोग आ, थोड़ा टाइम हमारे साथ बिताया Kumar Sanu होने के बाद, लेकिन जो प्रॉपर जिस समय उनको रहना चाहिए था उस समय वो रह नहीं पाया, क्योंकि हम लोग गरीबी में जिए, गरीबी में पैदा हुए और हमने गरीबी देखा। ऐसा नहीं कि एकदम भूखे तो नहीं थे, लेकिन गरीबी जिसको कहते हैं, we have seen that poverty किसको बोलते हैं।
तो आ, कब उनकी डेथ कब हुई, if you don't mind my asking? मतलब वो,
But two thousand two thousand five two thousand four
हाँ, यानी कि एक तरीके से तो सानू दा उन्होंने आपका पीक या आपकी,
पीक देखा, लेकिन उस समय ना उन लोगों का जो मेंटल स्थिति था, मेंटल स्थिति था, एक जन तो अल्जाइमर प्रेजेंट हो गया था मेरा मामा, तो उनको पता नहीं था कि Kumar Sanu क्या है और सानू खाली सानू ही जानते थे।
ओ हम्म
बट uh, ये नेम फेम एंड ऑल जो सुविधाएं ये उपभोग नहीं कर पाया, क्योंकि जिस समय उनका अल्जाइमर था टोटली सब भूल गया था एंड डैडी पैरालाइटिक था।
हम्म हम्म
uh, मैं जब रिकॉर्डिंग करके आते थे कल डैडी पूछते थे कैसा हुआ गाना, अच्छा हुआ ना, खाली इतना ही पूछते थे। बोलता है अच्छा म्यूजिक डायरेक्टर खुश तो है ना, मतलब हाँ जी हाँ डैडी खुश बहुत है, खुश बहुत थे और बहुत ये किया वो किया, वो खुश होया, बस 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 मेरे को शांति मिली।
हाँ
तो इतना खाली वो लोगों ने एंजॉय किया उस।
हम्म हम्म
बट हम उनको आ, मैं हर एक इंसान को ये कहूँगा कि अपने माँ बाप को मरते दम तक अगर आप नहीं देखोगे और आप उनके साथ नहीं दोगे ना, तो आप ज़िंदगी में कुछ भी तरक्की नहीं कर पाओगे।
हम्म
मेरा ये फिलोसॉफी है, मेरा ये देखा हुआ है कि माँ बाप को जो देखा उनके लास्ट लाइफ में,
हम्म करेक्ट।
जो उनको भरपूर आनंद दिया या उनको संतुष्टि दिया, उनको शांति दिया, उनके जीवन में भी वही संतुष्टि, वही शांति, वही उनका लाइफ चलता जाएगा because of them.
हम्म हम्म
I think भगवान से पहले माँ बाप है, ये तो सबको ही जानते हैं, एंड आफ्टर that भगवान।
करेक्ट। हम्म
तो माँ बाप को इग्नोर करके आप भगवान का पूजा करेंगे, नथिंग, कुछ भी नहीं मिलने वाला, क्योंकि ऊपर वाला ही पहले नाराज हो जाता है।
<laughs> ये जो आ, Kumar Sanu का Kumar Sanu बनने का जो सफर रहा है वो कब शुरू हुआ? क्योंकि ये तो आपका नाम नहीं था।
ये ना, ये नाम नहीं था, ये नाम मैं कल्याणजी भाई आनंद जी भाई ने दिया मेरे को।
हम्म
एक आ, सानू भट्टाचार्य जी नाम था, तो उन्होंने मेरे को कहा कि देख बंगाली होने के नाते, जैसे मेरा जब मैं बात करता हूँ तो सब पता चल जाता है कि मैं I am Bengali, कुछ लफ्ज़ ऐसा निकल जाते हैं।
हम्म
तो बोलता है कि बट तुम जब गाते हो, तुम जब गाना गाते हो तो तुम्हारा उर्दू इतना स्ट्रांग है, इतना पावरफुल बोलते हो, आ, गाते हो, मतलब उसमें लफ्ज़ जो है आपका इतना पावरफुल है, तो इसमें पता नहीं चलता है कि हाँ बंगाली है, बिल्कुल हाँ, तब तक नहीं पता चलेगा।
हम्म हम्म आप बंगाली हैं। हाँ, वो जब तक आप ऐसे बात नहीं करेंगे गाने से कोई नहीं बता सकता कि आप बंगाली हैं।
तो यही चीज़ कल्याणजी भाई पकड़ लिया था।
हाँ हम्म
कल्याणजी भाई बोले कि नाम ऐसा रखो ताकि किसी को पता ना चले कि तुम कौन सी जात के हो। तो मैं बोला आप ही नहीं दीजिए नाम जो आपको देना है।
हाँ हाँ।
तो उन्होंने सोच के बहुत देर तक सोच बोच के Kumar Sanu नाम, तो तब से Kumar Sanu ही नाम हुआ।
पर आप केदारनाथ बन के क्यों नहीं गा सकते थे, क्या हो जाता?
I don't know, क्योंकि केदारनाथ नाम शुरू से ही मेरे को बहुत ऐसा लगता था कि बचपन में छः साल, आठ साल, दस साल, बारह साल जब उम्र हुआ ना, तो केदारनाथ नाम से मेरे को थोड़ा सा था कि भाई केदारनाथ मतलब क्या, कोई बूढ़े आदमी, कोई बुजुर्ग आदमी, कोई आदमी बैठा हुआ है, हाँ कोई बाबा टाइप का कोई आदमी है जो जिसको, तो मैं सोलह साल में पंद्रह साल में यही सोचते थे।
हाँ। <laughs> भारी भरकम नाम हो। हाँ हाँ।
तो सब लोग मेरे को एक्चुअली ये आया था दोस्त लोगों से, दोस्त लोग मेरे को केदार केदार बोल के मजाक उड़ाते थे, अरे केदारनाथ आ गया, केदारनाथ आ गया ये आ, तो सब, तो एक ना वही वही फीलिंग्स आया था। तो मैं उसको हटा के मैं बोला नहीं केदारनाथ नहीं रखेंगे नाम, ये तो दिया वाला नाम था।
हम्म
तो घर में सानू सानू सब बोलते थे, छाना से छानू हुआ, छानू से सानू हुआ, तो तो सानू को ही मैंने प्रायोरिटी दिया और आगे बढ़ाया।
हम्म हम्म बहुत खूब। <laughs> कोलकाता की आपकी पैदाइश है और शुरुआती दिनों में भी आप कलकत्ता में ही रहे, उस समय तो उसका नाम कलकत्ता हुआ करता था।
<laughs> हम्म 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 बिल्कुल, कैलकाटा, हाँ कैलकाटा, कैलकाटा में ही रहा।
हाँ हाँ, कैलकाटा। हम्म
फिर बाद में कोलकाता किया, पता नहीं नाम में क्या रखा हुआ है, कैलकाटा हो या कोलकाता हो।
हम्म हम्म आपको क्या पसंद है? जैसे बहुत सारे लोग जो हैं वो आज भी प्रयागराज नहीं इलाहाबाद पसंद करते हैं, चेन्नई नहीं मद्रास पसंद करते हैं, उसी तरीके से मुंबई नहीं बॉम्बे पसंद करते हैं।
हम्म
उनका ये कहना है जो जैसे मैं जानता हूं मैं तो वैसे ही बोलूंगा।
देखिए देखिए हाँ हाँ देखिए क्या होता है कि
आपके लिए वो कोलकाता है या कैलकाटा है?
देखिए मेरा पसंदीदा तो कैलकाटा ही था, आ, कोलकाता नाम दे दिया गया।
हम्म
मेरा कहने का मतलब वो नहीं है, मेरा कहने का मतलब है कि आप आ, नाम चेंज करके क्या करोगे?
हम्म
क्वेश्चन है एक छोटा सा, नाम चेंज करके खुद को चेंज करो।
कैलकाटा को कैलकाटा ही रहने दो, कोलकाता को कोलकाता ही रहने दो, आप खुद को चेंज करो। सबसे पहली बात यह है, मेरा ये फिलोसॉफी है कि भाई आ, नाम चेंज करने के नाम चेंज करने से जो इंसान का इंसानियत चेंज हो जाएगा या इंसान का जो ओरिजिनलिटी है वो चेंज हो जाएगा, नेवर।
हम्म
उसको चेंज करने का कुछ तरीका निकालिए।
पर सानुदा, नाम तो आपका भी चेंज हुआ।
हुआ कोई बात नहीं, लेकिन आप I don't think उसके साथ साथ मैं भी चेंज हुआ।
हम्म
मैं खाली नाम चेंज नहीं, उसके साथ साथ मैं भी चेंज किया, चेंज हुआ। जैसे कल आपको मैंने स्टेज पे बता रहा था कि मैं एक स्कूल चलाता हूँ क्योंकि गरीब बच्चे लोगों के लिए।
हाँ।
आ, ये मेरा चेंजेस जो था ना, गरीबों के प्रति जो एक बहुत ज़्यादा उदारता मेरे मेरे मन में है अभी भी, भयंकर है।
हम्म
मेरे को ऐसा ही लगता है कि भगवान अगर मेरे को ऐसा इन लोगों की तरह हज़ार करोड़ पाँच सौ करोड़ सब दे देता था तो मैं ऐसा गरीबों का उद्धार करता ना, ये लोग सोच भी नहीं सकता कि मेरा माथे पे क्या क्या प्लान है।
मैं मैं
इस तरह से मैं करना चाहता था और करना चाहता हूं और करूंगा करूंगा भी।
मैं दर्शकों को दर्शकों को ये बता दूं इससे पहले कि सानुदा आगे बताएं, आ, दो स्कूल आप चलाते हैं फॉर the under privileged, एक दिल्ली के द्वारका में और एक कोलकाता में, और कोलकाता में भी उस इलाके में जहां अत्यंत गरीबी है,
जी जी जी, कोलकाता में अत्यंत कैनिंग, सुंदरबन, सुंदरबन जो बोलता है ना कि रॉयल बंगाल टाइगर के जो जगह है सुंदरबन, तो वो उस एरिया में मैंने देखा, उधर भी जाके मैंने उधर क्यों खोला, उसमें उसमें करीब पचहत्तर अस्सी बच्चे वहाँ पे पढ़ते हैं, मतलब गांव के।
कैनिंग सुंदरबन। हाँ। हम्म हम्म और कितने बच्चे पढ़ते हैं यहाँ? हम्म और दिल्ली वाले में? हाँ,
दिल्ली में करीब दो सौ, डेढ़ सौ दो सौ।
बहुत खूब, बहुत खूब।
तो ये ये अभी हो गया करीब आठ साल हो गया, क्योंकि मैं पब्लिसिटी के लिए कभी बोला नहीं ना, तो लोगों को कुछ बोलता नहीं था कि भाई आ, मैं करता हूँ।
और ये कब शुरू किया आपने? हम्म हम्म
नो, ये मेरा एक तसल्ली है, मेरा एक खुद की एक चाह थी कि मैं भी गरीबी में पढ़ नहीं सका था ठीक से, जिसको कहते हैं।
हम्म हम्म
एक तो बदमाश बहुत था, अरे ये बदमाशी आया था, डिसिप्लिन था नहीं, क्योंकि गवर्नमेंट स्कूल में पढ़ता था तो डिसिप्लिन का कोई तरीका नहीं था, तो उस तरह से बदमाश हो ही जाता है बच्चे।
हम्म
तो हम बच्चे जब बदमाश होते हैं और उसको अगर काबू नहीं किया जाए और हमको थोड़ा सा मौका मिल जाता है इधर उधर से, तो हम बच्चा बदमाशी बढ़ता ही जाता है। तो हमने भी वैसा ही हुआ। आ, पढ़ाई में पिताजी का जो लिमिटेड अर्निंग था उसमें हम लोगों को वही सरकारी स्कूल जैसा होता है वैसा स्कूल में पढ़ाया, एंड बस उसमें तो आप पूछो ही मत कि क्या सिस्टम है क्या नहीं है। फिर भी जहाँ तक हो सका पढ़ा।
स्कूल क्या था? Bengali medium, English?
Bengali medium, of course Bengali medium, सवाल ही नहीं।
अच्छा। हम्म
इंग्लिश मीडियम कहाँ से भाई, पैसा वैसा कहाँ है, उस समय तो बहुत पैसा लेते थे लोग। तो है वही मैं बोला कि भाई कुछ लोग है सोने का चम्मच मुंह पे लेके जन्म जन्माते हैं, कुछ लोग है जो चम्मच ही नहीं नसीब होता है, हाथ से ही खाते हैं।
हम्म हम्म
तो <laughs> हम लोग उस कैटेगरी में है।
लेकिन सानुदा, आप ये मानेंगे कि आप लकी रहे, क्योंकि क्योंकि हाँ, you are you are what sixty six now, sixty eight, और एटी नाइन में आपने शुरू किया था, यानी कि इसमें से अगर आप कितना ऑलमोस्ट
बहुत ही ऊपर वाला ने मेरे को बहुत भाग्य दिया। Now sixty eight
ऑलमोस्ट आप ये फोर्टी इयर्स हो गए।
ना ना एटी नाइन में आप सोचो ना,
आ, हाँ, आपने नहीं, आपने शुरू कब किया था? नाइनटीन एटी नाइन,
आप समझ लो चौबीस पच्चीस साल में हमने
चौबीस में आपने शुरू किया था।
गाना शुरू किया था, उससे पहले सोलह सत्रह साल में, लेकिन बॉम्बे आने के, हाँ बॉम्बे आने के बाद और ये सब करने के टाइम पे वो I think I think उम्र is not the factor.
हम्म। ओ हाँ,
आप मेरे को देख रहा है, कोई मेरे को बोलता नहीं कि आप सिक्सटी एट का हो, हाँ कोई भी बोलता नहीं है मेरे को, स्टेज में देख के भी बोलता नहीं है कि भाई ये सिक्सटी एट का है।
नहीं लगते।
नो, ये depends on your mind and your thinking and जो कुछ भी है।
कल तो मुझे किसी ने एक आपके लिए कॉम्प्लीमेंट दिया कि शानूदा को बताना वो स्टेज पे जो जूते पहन करके गा रहे थे, वो जूते जो हैं वो बीस पच्चीस साल के लड़के भी उसको वैसे कैरी नहीं कर सकते जैसे आप कर रहे हैं। <laughs> एकदम वाइट।
<laughs> फिर कुछ पसंदीदा चीज़ है जैसा होता है कि यार it's totally उम्र is not the factor. जब तक आप आ, काम कर सकते हो, आप जब तक कर्मठ रहे और जब तक आप आ, आ, क्या बोले थोड़ा बहुत खान पान में ध्यान देना, आ, जैसा मैं दारू नहीं पीता, मैं सिगरेट नहीं पीता, मैं कुछ मेरा नशा नहीं है।
लेकिन बनारस की कचौड़ी खाता हूँ, उसका शौक है।
कचौड़ी तो मैंने कल पागल की तरह ढूंढा, तो आज सुबह जाके मेरे को मिला होटल ही में।
हाँ। ओहो।
होटल ही में वो लोगों ने मेरे को पूरी बना के दिया हींग का, जो मेरे को पसंदीदा था हींग, एंड उसमें थोड़ा सा कलौंजी वगैरह डालते हैं, कलौंजी या कुछ रामधुनी कुछ डालते हैं, एक दो तीन मसाला डालते हैं उसमें, बट it's full हींग का खुशबू आता है।
हम्म हम्म हम्म।
एंड उसके साथ आलू की सब्जी या बैंगन आलू सब चार पांच मिक्स मिक्स करके सब्जी, उसका उसका भी उसमें भी थोड़ा सा हींग तड़का देते हैं।
क्या बात है। हाँ हाँ।
तो सुबह वही खाया मैंने, वो डकार आ रहा है <laughs> तो जो भी है हमने भरपूर खा लिया, तो उसका भरपूर मज़ा लिया मैंने, उसका आलू सब्जी से भी खाया।
<laughs>
और लास्ट में क्या किया, चाय के साथ, मेरे को चाय के साथ बहुत पूरी पसंद है, चाय के साथ दो पूरी हम खाते हैं हमेशा, कि चाय जब पीते हैं ना तो ऐसा चाय का ना, ये लत नहीं है, बट चाय जब पीते हैं तो ऐसा लगता है कि दो पूरी अगर दिख गया, मतलब बेस्ट है, बेस्ट ऑप्शन वही है कि दो पूरी चाय, क्योंकि बचपन में रोटी के साथ चाय खाते थे, काल का बासी रोटी जो था वो सुबह उठ के हमको चाय के साथ वो हो जाता था नाश्ते में।
तुम आ जाए। हाँ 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 हाँ। नाश्ता।
तो वो बासी रोटी एंड चाय का जो आदत है वो upbringing, you can't say anything about that. तो वो चीज़ बड़ में बाद में जाके थोड़ा सा पूरी में तब्दील हुआ, मतलब वो रोटी से, बासी रोटी से पूरी में अपग्रेड हुआ।
हाँ हाँ
तो आप पूरी देखने से बहुत दिल करता है कि चाय के साथ वो खाऊं, तो आज खाया मैंने।
हाँ। But your family is in L A, और आपका कितना समय मुंबई में बीतता है और कितना वक्त यूनाइटेड स्टेट्स में?
हाँ, Not on United state में मैं तो उन लोगों के पास टाइम ही दे नहीं पाता हूँ, क्योंकि आ, बहुत मुश्किल से दस दिन निकल के अगर चला गया एक डेढ़ महीने में, दो महीने में, तो बहुत ही मुश्किल से निकालना पड़ता है, क्योंकि I am so busy now कि आशिकी के समय में भी मैं इतना बिजी नहीं था जितना मैं आज बिजी हूँ।
रियली? और वो दौर था जब आपने एक दिन में रिकॉर्ड बनाया अट्ठाईस गाने।
यस ऑफ कोर्स, रिकॉर्डिंग करते थे ना, रिकॉर्डिंग, हाँ, उन समय एक चीज़ में फोकस था, आज मेरा फोकस चारों ओर हो गया।
हाँ हाँ
जैसे मेरा खुद का youtube चैनल है, उसके लिए हमको हर हफ्ते में मैं प्रॉमिस करके रखा हमारे सुनने वाले को, दर्शकों को, कि हर हफ्ता दस दिन में मेरा एक नया गाना आएगा youtube चैनल में।
हम्म हम्म अरे वाह, अरे वाह, हाँ
तो I have to make that song and उसका वीडियो सब कुछ करना पड़ना पड़ता है। ऊपर से हमारा जो रिकॉर्डिंग्स होता है, जो नेचुरल रिकॉर्डिंग, उसका भी डेट होता है, कम से कम हफ्ते में चार गाना तो मैं गा ही लेता हूँ।
हाँ करेक्ट।
तो सोचो ये हमको करना पड़ता है, वो करना पड़ता है, इसका वीडियो शूटिंग करना, फिर प्लस साथ में शोज, शोज का ट्रिमेंडस प्रेशर है, पब्लिक चाहते हैं तो फिर हमको जाना ही पड़ेगा, शोज का ट्रिमेंडस प्रेशर होता है। अभी समझ लो बीच में इंडियन आइडल था, उसमें हम करते थे, अभी से हम शायद आगे वाला जो इंडियन आइडल आ रहा है शायद उसमें हम जा भी सकते हैं।
हम्म सानू, तो आपको लगता है कि आप वो रोल ग्रेजुएशन कर चुके हैं, जैसे आशिकी के टाइम पर या उसके बाद दिल वाले दुल्हनिया ले जाएंगे या और जो आपने गाने गाए, मतलब वो तो लिस्ट इतनी लंबी है, बाजीगर, nineties अकॉर्डिंग टू you आप मानते हैं कि वो आपका सबसे स्वर्णिम पीक पॉपुलैरिटी का काल था?
मेरा नहीं, मेरा नहीं, मेरा नहीं, मेरा नहीं, ये स्वर्णिम पीरियड हमारे india के लिए है, भारतवर्ष के लिए था।
हम्म हम्म
ये स्वर्णिम पीरियड ये भारतवर्ष के लिए था। Not an no, nineties is the golden era of music industry, for music industry.
nineties को सबसे खराब दौर माना जाता है। hmm तो सानुदा, बहुत सारे लोग हैं वो इसको नहीं मानेंगे, वो कहेंगे सबसे पुअर ड्रेसिंग सेंस, सबसे बकवास फिल्में और बिल्कुल एक जैसे गाने, एक ही जैसा लय।
No no नो, ये कंप्लीटली रॉन्ग।
हम्म
नहीं तो आप सोचो ना कि हम अभी अमेरिका में अभी हम चौदह शो करके आए, फोर्टीन शोज, कोई सिंगर एक साथ चौदह शो नहीं करते, आज तक किया नहीं किसी ने।
हम्म हम्म
तो चौदह शोज हमने जो किया ये सब तीस दिन पहले से सोल्ड आउट है, चौदह सिटी में तीस दिन, अट्ठाईस दिन, बीस दिन पहले से सोल्ड आउट शो है। ये आप youtube में जाओगे ना, आपको दिख जाएगा हर एक जगह का sold out, sold out, sold out, sold out, सबका जो जितना भी चौदह जगह है सोल्ड आउट।
हम्म hmm hmm hmm
तो पब्लिक का जो डिमांड है ना, ये जो बकवास कोई करते हैं कि भाई nineties में फलाना, nineties में ढिमकाना, I think nineties में वो शायरी हमको मिला था, लिरिकली इतना पावरफुल था, म्यूजिकली इतना पावरफुल था, एंड हीरोज जो थे वो लोग देखने को खूबसूरत था।
हम्म
आप शाहरुख खान को ले लीजिए, आप सलमान खान को ले लीजिए, आप आ, बाकी अक्षय कुमार को ले लीजिए, आप आ, सैफ अली खान को ले लीजिए, आप आप किसी को भी आप ले लो, देखो कि अजय देवगन ले लीजिए, आप किसी को भी देखो कि कोई आ, बहुत बदसूरत आजकल का जो होता है, बहुत बदसूरत हीरो भी आ रहा है, बहुत बदसूरत हीरो भी आ रहा है, बदसूरत हीरोइन भी आ रहा है, बट उस समय एक प्रॉपर हीरो, एक प्रॉपर हीरो का वॉइस, एक प्रॉपर कॉम्पोजिशन, एक प्रॉपर, सबसे बड़ी बात थी क्या मालूम है, एक स्टोरी प्ले होता था उस समय हर पिक्चर में और एक मैसेज जाता था।
हम्म अरे बाप रे।
आज कोई स्टोरी नहीं है, आज खाली ग्रैंडर एंड टेक्नोलॉजी एंड आपको साउंड, नया म्यूजिक में हो जाएगा साउंड, और टेक्नोलॉजी दिखाएंगे आपको फाइटिंग सीन में, फिर प्लेन से जंप करना, ये करना, स्टंट एंड ये सब, और आपको ग्रैंडर दिखाएंगे कि स्विट्जरलैंड में गाना गा रहा है या स्विट्जरलैंड में फाइट कर रहा है या कोई एक जगह पे और कोई कंट्री में ट्रेन से दौड़ रहा है। तो आपको ये सब ग्रैंडरनेस आपको वो दिखाएंगे। But what about the story? Story में आप देखेंगे कि स्टोरी शुरू एक होता है, फिर बीच में कुछ और कैरेक्टर जुड़ जाते हैं, फिर लास्ट में और कुछ कैरेक्टर जुड़ जाता है, और मेन स्टोरी से हट के दूसरी जगह पे चले जाते हैं। तो इसलिए क्या है, आप देखो कि इतने बड़े बड़े बजट का फिल्म, इतने बड़े बड़े बजट का फिल्म सुपर डुपर फ्लॉप हो रहा है, मुंह के बल गिर रहा है। आप सोचो पांच सात लाख में बना था आशिकी, क्यों चला था? आज आज भी क्यों सबसे ज्यादा बिकता हुआ म्यूजिक है? वाई?
म्यूजिक की वजह से,
तो म्यूजिक गोल्डन एरा है ना, म्यूजिकली गोल्डन एरा है ना, आपको बता दिया।
यानी कि म्यूजिक तो ठीक नहीं नहीं कुमार दा, आपके उसमें मेरे ख्याल से लगभग सारे ही गाने आपके थे आशिकी में, लेकिन मैं उसकी स्टोरी लाइन मैंने आपसे इंटरव्यू करने से पहले अभी वो आशिकी सन नब्बे वाली फिर देखी, वो as a plot, as a story at least अब दो हज़ार चौबीस में बहुत अजीब सी लगती है, बासी सी लगती है, लेकिन उसके गाने आज भी सदाबहार हैं।
एक बात बताइए, तो इसका मतलब आप जो थोड़ी देर पहले बोल रहे थे कि कुछ लोग बोलता है कि नाइन्टीज़ बकवास है, ये है वो है, आज भी क्यों सुनते हो नाइन्टीज़ के गाने?
हम्म।
आज भी क्यों आशिकी के आशिकी, साजन, सड़क, दीवाना, बाजीगर, दिल वाले दुल्हनिया ले जाएंगे, कितना आपको गिनाऊं?
पर ये सब वो सुनते हैं ना मेरी उम्र के लोग जो कि उस उस एरा में निकल करके आए हैं।
नो, who who told you? मेरा शोज में आपको मैंने वीडियो दिखाऊंगा,
आते हैं बच्चे।
अस्सी परसेंट बच्चे हैं और बीस परसेंट एजेड लोग हैं। क्या बात कर रहे हैं? चार चार जनरेशन के लोग हमारे शो में आते हैं, इतना छोटे छोटे बच्चे
हम्म हाँ,
गाना रिक्वेस्ट कर रहे हैं स्टेज पे, क्या बात कर रहे हैं आप?
ये वाले गाने nineties के।
ये ये सब नाइन्टीज के गाने, इतना छोटे छोटे बच्चे जो चार साल छह साल उम्र होगा, छह बात करना सीखा, वो छह साल आठ साल की उम्र, वो आके रिक्वेस्ट करता है, उसके माँ गोद में लेके ऐसा चिल्ला तो बच्चा चिल्ला रहा है ये गाना ये गाना। तो तो आपको चार जनरेशन जब ये गाना सुनते रहते हैं तो मतलब इसको गोल्डन एरा नहीं बोलेंगे तो क्या बोलेंगे आप? तो ऐसा कोई एरा दिखा दीजिए जिसको पांच जनरेशन चार जनरेशन सुन रहा है। नो, ऐसा है नहीं।
आपको लगता है आपके म्यूजिक में ये वो जो हाई रिकॉल वैल्यू वाले गाने होते हैं जिनको लोग याद ज्यादा करते हैं, वो हर दशक के बाद वो गानों की रिकॉल वैल्यू कम होती जा रही है।
हम्म
जैसे कि एटीज़ के गाने लोग बप्पी दा का जो वो था डिस्को डांसर और वो उसके वो वाले गाने भी सुनते थे।
I think
आ, उससे पहले वाले गाने जो हैं उनमें एक अलग मोहम्मद रफ़ी और वो लता वो वो वाला फेज था। नाइन्टीज़ Kumar Sanu और उदित नारायण का फेज था, ये आप मानते हैं?
बिल्कुल बिल्कुल, हम तो ये मानते हैं, आ, ये हम लोगों का क्रेडिट की बात नहीं है। मेन चीज़ है कि एक सबके पास सुनने के लिए समय था, समाज भी इसके लिए दायी है, समाज भी इसके लिए, उनको भी क्रेडिट देना चाहिए कि समाज में हर एक के पास वो सुनने के लिए समय था।
हम्म
लोग सिनेमा घरों में जाके देखते थे फिल्म। आज आपका हाथ में आ गया फिल्म तो आप क्या करोगे उसका, तो आपको सिनेमा हॉल में जाके देखना पड़ता था। इतना मीडियाज नहीं था, इतना माध्यम नहीं था।
हम्म
टीवी में आज पाँच सौ चैनल, सात सौ चैनल, उस समय दो ही तीन चैनल होता था। एक तो दूरदर्शन उसमें मेन था और बाकी पता नहीं बाकी और क्या था,
हम्म आए ही थे प्राइवेट चैनल्स, स्टार प्लस और जी।
एक आध ये एक आध, तो अब गिने चुने दो या तीन चैनल था जिसमें ये सब गाना वाना चलता नहीं था, क्योंकि वो चलाने के लिए बहुत पैसा लगता था, उस समय संभव नहीं था।
हाँ हाँ।
तो खास करके जो रोल प्ले करता था that is radio,
hmm
radio ज़्यादातर करके विविध भारती, ऑल india, फिर और भी बिना का गीतमाला, फलाना, ये सब सब होता, कॉलगेट का कुछ है। तो ये जो था ये माध्यम था। तो उस समय मार्केट में कैसेट छोड़ा जाता था पहले, उस कैसेट को लोग सुनते थे, सुन के उसके मन में चाह होती थी कि भाई ये गाना इतना खूबसूरत है तो चलो फिल्म कैसा होगा, वो फिल्म घर तक उनको खींच के लाते थे।
हम्म हम्म हम्म
तो संगीत ही उसको खींच के फिल्म घर तक लेके आते थे।
हम्म करेक्ट। गाने हमेशा पहले रिलीज होते थे, फिल्म बाद में।
यस, दो महीना पहले रिलीज होते थे और उसको धमाधम गाना बजता था माइक में, इसमें उधर सब माउथ पब्लिसिटी होके, फिर वो जब पिक्चर निकलते थे तब वह पिक्चर हिट हो जाते थे।
हम्म आपको लगता है वो दौर म्यूजिक का अब नहीं है, कि कि अब म्यूजिक जो है वो फिल्म को खींच करके लेके जा रहा है, वो अब नहीं हो रहा है?
कभी भी नहीं आएगा और नो, ये अब नहीं होगा, कभी भी नहीं होगा, क्योंकि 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 वो पावर म्यूजिक में नहीं है।
क्यों ऐसा क्यों कह रहे हैं नहीं होगा?
वो जो पावर था वो पावर म्यूजिक में खाली नहीं, not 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 in not only in composition, it is in lyrics, in situation and social system. Social में हमारे जो समाज में जो परिवर्तन हुआ, इतना फास्ट हो गया हर चीज़, इतना चैनल्स आ गया, इतना सोशल मीडिया, इतना youtube चैनल, इतना ये, तो क्या है कि लोगों को वो तकलीफ करके जो चीज़ पाना, उसमें जो मज़ा होता था, अभी इजीली हाथ के अंदर सब आ गया, तो उसमें मज़ा कहाँ होगा।
हम्म लेकिन सानुदा, हर दौर अलग नहीं होता है। अब जैसे इसी दौर की देन आरंभ है प्रचंड भी है, इसी दौर की देन जो है वो पीयूष मिश्रा के और गाने भी हैं, आ, इसी दौर की देन कुछ और भी इस तरीके से गाने, और ऐसे ही बहुत ही
अब मैंने आपको कब
फूहड़ हाई हुक्कू टाइप गाने नाइन्टीज में भी आए थे।
मैंने आपको हाँ मैंने आपको क्या कहा कि छह गाने के अंदर एक हाई हुकू देते थे, वो भी हिट हो जाता था।
हाँ। हम्म
छह गाना अच्छा दिया, उसके अंदर एक ज़रूरत के लिए हीरो को मस्ती वस्ती कर रहा है उसके लिए एक गाना देना पड़ता था, दिया। आज अगर सारे गाने को आप आइटम बना देंगे, ये सारे गाने को आप उसी तरह के बना देंगे, तो that will not, आपको भाई तसल्ली दिया, छह गाना आप सुनो अच्छी तरह से, देखो क्या है उसमें मजा, एक गाना कहीं आ गया तो वो भी चला जाएगा। तो काली काली आंखें भी चला गया, काली काली आंखें भी चला गया।
हाँ, करेक्ट।
तो काली काली आंखें में आप देखो वो बाजीगर में, बाजीगर मैं बाजीगर कितना सॉलिड गाना है, वो भी हिट हुआ। वो साथ साथ काली काली आंखें भी सुपर डुपर हिट हुआ। अभी ये सब ना, ये क्या होता है कि मैं आपको बार बार बोल रहा हूँ कि जो हम लोगों को जो मिला ना, जिस तरह से हम लोगों ने ऊपर वाले का जो साथ हम लोगों को मिला, जिस तरह से कंपोजिशन हम लोगों को मिला, I don't think कि ये और दोबारा इस तरह के सीन क्रिएट होगा। सबसे पहली बात तो कोई सिंगर का आइडेंटिफिकेशन नहीं है। एक सिंगर का गाना सुन के आप जैसे फट से बोल दोगे कि ये मोहम्मद रफ़ी साहब का गाना है, ये किशोर दा का गाना है, मुकेश जी का गाना है।
हम्म
वैसा हम लोग परवर्ती में काल में आया तो यह Kumar Sanu का आवाज़ है, ये उदित का आवाज़ है, ये अलका जी का आवाज़ है, ये साधना का आवाज़ है। तो हम लोगों ने आइडेंटिटी बनाया, हम लोगों ने आइडेंटिटी बनाया जैसे मोहम्मद रफ़ी साहब बनाए थे, जैसे किशोर दा बनाए।
क्योंकि आप लोग कम थे ना।
कम किसने कहा आपको?
हम्म हम्म
मैं आपको गिना दूं उस समय कितने लोग थे, आपको मैं गिना दूं? आपको मैं बता देता हूं, फिर आप लिख लीजिए।
हम्म बताइए। हम्म
सबसे पहले तो मोहम्मद अजीज़, शब्बीर कुमार, अमित कुमार, विनोद राठौर, सुदेश भोसले, सुरेश वाडकर जी, एंड आपको और बताता हूँ, और भी बहुत सारे लोग थे, नितिन मुकेश जी, आ, और भी थे, और भी थे।
हम्म
ये तो खाली सात हुआ, अभी कम से कम आपको पंद्रह गिना दूंगा।
हम्म
नहीं थे नहीं थे करके पंद्रह सिंगर थे उस समय, ऐसा नहीं। तो पंद्रह सिंगर में से अगर कोई निकल के आता है तो अगर देखो उसकी बड़ी बात नहीं है, ठीक है, उसका लक। और मैं तो ये समझता हूँ कि कोई स्टार बनने के लिए तीन चीज़ की बहुत ज़रूरत है, ज़रूरत होती है कोई भी स्टार के लिए, ये भी आप जान लो। ये एक तो है लक, एक है समय, टाइम, और एक है टैलेंट। समय, भाग्य एंड प्रतिभा,
सबसे ज्यादा किस चीज की जरूरत पड़ती है?
एक के बिना एक अधूरा है, हो ही नहीं सकता, सक्सेस सक्सेस हो ही नहीं सकता।
मतलब सब बराबर बराबर।
ये तीनों चीज जब एक साथ होगा तब एक स्टार बनता है। आप खाली लक, खाली लक, खाली टैलेंट नहीं होगा।
हम्म हम्म तो आपको लगता है आप लकी जल्दी हो गए?
ऐसे आपको, हाँ मैं आपको मैं बता रहा हूँ एक एक करके, मैं आता आता हूँ उसमें आपको सुंदर से एक्सप्लेन कर देता हूँ।
हम्म हम्म
जैसे कि कोई एक गाना आप देखते हैं कि गाना आया, सुपर डुपर हिट हो गया, हवा हवा ये हवा हुआ गाना, उसके बाद का क्या हुआ, उसके बाद का क्या हुआ, because वहां पे लक था और समय था।
हम्म
वहाँ पे टैलेंट नहीं था, जिसको कहते हैं टैलेंट, प्रॉपर टैलेंट जिसको कहते हैं। अब और एक गाना ले लीजिए ऐसा, जो गाना आया और कुछ दिन बाद फटक से चला गया।
हम्म
ऐसे बहुत सारे सिंगर हैं, मैं किसी का नाम नहीं लूंगा, कि उनका एक दो गाना चल गया बहुत सारा, लेकिन उसके बावजूद भी एक नंबर नहीं बन पाया।
हम्म
ये तीनों में से कोई एक चीज का कमी है,
हम्म
लक, समय एंड प्रतिभा, टैलेंट। तो ये तीनों में से कोई, अगर लक और टैलेंट आपको ऊपर चढ़ा देते हैं लेकिन आपका समय नहीं आया तो आप गिरोगे।
हम्म हम्म
आपका समय और टैलेंट दे दिया या समय या लक दे दिया तो आपको धम करके ऊपर चढ़ा दिया, आपका टैलेंट नहीं है, आप गिरोगे। तो ये तीन चीज का कॉम्बिनेशन जो है ना, ये मैं मेरे लिए नहीं बोल रहा हूं, मैं बहुत सोच सोच के ये आविष्कार किया कि भाई क्या चीज होता है कि लोग स्टार बनते हैं।
हम्म
तो ये तीनों चीज का सम्मिश्रण जो होता है, ये तीनों चीज में स्टार बनते हैं। तीनों चीज में कोई भी एक चीज मिस होगा तो स्टार नहीं बन पाएगा।
तो नहीं बनेंगे। अब मुझे सानुदा ये बताइए कि अब आप जो कॉन्सर्ट्स की बात कर रहे हैं, आप कह रहे हैं आशिकी के टाइम से भी ज़्यादा बिजी हो गए आप।
यस,
कॉन्सर्ट्स वगैरह से क्या हुआ कि आपके, अब जैसे कल भी जो फंक्शन था, अवार्ड फंक्शन, लोग निकाल निकाल के नाइन्टीज़ के गाने रिक्वेस्ट कर रहे थे आपसे कि सानू वो गाइए, वो गाइए, वो गाइए, और आपने ऑब्लाइज भी किया।
हम्म
कॉन्सर्ट्स का मतलब ये होता है कि people are celebrating what you have already achieved, not what you are creating now. तो आपको लगता है कि अब छियासठ साल की उम्र में आपको इस बात का एहसास हो गया है कि मेरा पीक मेरे पीछे है और कॉन्सर्ट्स में मुझे वही गाना है और यही यही मेरी ग्लोरी है, और आज की इंडस्ट्री में अब मैं uh, शायद उस तरीके से ना जाना जाऊं जैसे मैं नाइन्टीज़ में जाना जाता था या टू थाउजेंड्स में जाना जाता था।
आप समझ लीजिए बहुत मुश्किल से आप पहाड़ के ऊपर एक बंगलो बनाया,
हम्म
नीचे से आप बहुत सीमेंट, रेती, ईंटा, ब्रिक्स सब ले लेके ऊपर जाके आपने एक बंगलो बनाया। आपको ज़रूरत है कि आपको नीचे फिर दोबारा आना पड़ेगा? बंगलो तो वहाँ पे रहेगा क्योंकि आपने बना लिया बंगलो, आपने अपना जगह बना लिया।
सही बात।
आपको नीचे गिरने का तो डर नहीं है, सवाल ही नहीं है, क्योंकि आपने एक जगह बना लिया। अब मोहम्मद मोहम्मद रफ़ी साहब चार खराब गाना भी गा दिया तो कभी नीचे गिरेंगे? नहीं गिरेंगे। किशोर दा कभी दो, बहुत सारे गाने ऐसा है जो लोगों को पसंद नहीं है, ऐसा भी गाना भी है, लेकिन वो कभी नीचे गिरेंगे? नहीं गिरेंगे। तो ये जो थॉट है ना, ये गलत है कि हम हमने जो अचीव कर लिया उसको हम पीछे, नो, ये हमारे साथ साथ ही चलेगा, ये हमारे साथ साथ चलेगा। आगे क्या किया बाद में क्या करूंगा उसको डिवाइड आप नहीं कर सकते, क्योंकि you are going with the public. अभी जब मैं गाना गा रहा हूं, आपने एक मार्क किया होगा कि हर एक ने हमारे साथ गा रहा है, लिपसिंग कर रहा है, लिपसिंग कर रहा है।
हाँ हाँ हाँ,
इसके मतलब क्या है?
कि उनको वो शब्द मुंह जबानी याद है।
मुंह जबानी यार, हम मैं दिल में हूं,
हाँ हम्म
इधर हूं इधर हूं, और क्या चाहिए। एक सिंगर को आप जब आ, देखते हो कि भाई वो इंसान के अंदर इतना घुले हुए है, जैसे मोहम्मद रफ़ी साहब थे, किशोर दा थे, मुकेश जी बोलिए, लता जी, आशा जी, वो एक कितनी लाख वाली बात है कि एक इंसान के अंदर आप घुस सकते हो और घुस के आप अपना जगह ऐसा बनाया कि अगर कोई भी आए उसको निकाल के नहीं फेंक सकते।
हम्म हम्म
भले चंद दिन के लिए नए जो आए उसको सुन लेंगे, पंद्रह दिन बीस दिन एक महीना, बट घूम फिर के हमको फिर उसमें अरे यार वो गाना लगा रहे, वो जब कोई बात बिगड़ जाए लगा दे, या तो तू एक काम करो तेरी उम्मीद तेरा इंतजार करते हैं वो गाना लगा, जरा सुने तो सही क्या कैसा है थोड़ा सा।
समझ गए। हाँ,
तो you can't ignore them.
नहीं इग्नोर नहीं, मेरा ये कहना है कि वो अभी भी रिकॉल वैल्यू आपके पुराने गानों की है, जैसे नए।
हाँ, नए गाने के, क्योंकि नया गाना हम एक तो नया गाना गा ही नहीं रहा हूँ फिल्मों मेन स्ट्रीम में मैं बहुत बहुत कम। अभी ये लास्ट शायद दम लगा के हईशा के बाद, दम लगा के हईशा के बाद आ, समझ लो वही मैं तो रास्ते से जा रहा था वो गाना आया था, और एक आंख मारे लड़की आंख मारे ये सब आए थे, वो हिट भी हुए, हिट हुए।
हम्म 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 अब वो भी वो भी nineties के ही।
लेकिन क्या है दम लगा के हईशा इस न्यू पंद्रह दो हज़ार पंद्रह वो नया गाना उसमें भी हिट करके दिखा दिया कि अच्छा कंपोजिशन अच्छा लिरिक्स मिलता है तो गाना हिट होता है।
हाँ हम्म हाँ हाँ हाँ
एक स्टोरी हो तो पिक्चर में एक स्टोरी हो, इस पिक्चर में स्टोरी था दम लगा के ऐसे में।
करेक्ट। हम्म
तो हर चीज़ डिपेंड करता है एक दूसरे के साथ जुड़े हुए हैं। तो आपका गुड स्टोरी चाहिए होता है। मैं पहले ही बताया था आपको कि good story, good lyrics, good composition, सब कॉम्बिनेशन होता है ना।
सब कॉम्बिनेशन होना चाहिए। अब जैसे दम लग दम लगा के हईशा भी नाइनटीन नाइंटीज़ पर ही एक पिक्चर थी।
हीरोज आधारित।
हाँ, तो वो रिकॉल वैल्यू के लिए Kumar Sanu की आवाज़ जो है वो बिल्कुल उसमें फिट बैठ रही थी। आप आज के ज़माने में अपने आप को कहाँ पाते हैं? आज के म्यूज़िक में क्या आप वो वेरिएशन दे सकते हैं अपनी आवाज़ में? जैसे किशोर दा थे, किशोर दा संजीदा गाना भी गा सकते थे, किशोर गा दा जो है वो कॉमेडी गाना भी गा सकते थे, वो पूरा रेंज था। Kumar Sanu ने कितना एक्सपेरिमेंट किया है अपनी आवाज़ के साथ?
देखिए एक
इसका कुछ जवाब तो मैं जानता हूं, जैसे सैड सॉन्ग और
हाँ सब सब किस्म के गाना गा दिया। ये आप जो बोल रहे हैं ना, सारे किस्म के गाना हमने गाया।
हम्म
देखो एक सिंगर का आइडेंटिटी बनाने के लिए ना उसको वर्सेटाइल होना पड़ेगा। You have to be versatile. अगर नहीं हुआ तो सिंगर आइडेंटिटी बना नहीं पाते। वर्सेटाइल आपको होना ही पड़ेगा। और जो हम लोगों में था, उदित में, हम में, अलका जी में, बाकी लोगों में, तो जो आइडेंटिटी बना पाया, आज आइडेंटिटी लोग बना ही नहीं पा रहे because of that versatility नहीं है।
एक जैसे हो गए।
Now you got the point के
लेकिन ये तोहमत nineties उठाता है कि nineties में सब एक जैसे हो गए थे।
नहीं, ये भी गलत है। Nineties में आप काली काली आंखें भी आपको मिला, दिल है कि मानता नहीं भी मिला आपको। अब देखिए वेरिएशन देखिए, एक काली काली आंखें और एक दिल है। अब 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 बोलेंगे कि भाई वो तो एक गाना दो गाना नहीं, एक गाना दो नहीं, अब हजारों गाना ऐसा है, हजारों गाना आपको दिखा देंगे। फर्स्ट टाइम देखा तुम्हें हम खो गया, सेकंड टाइम में लब कहाँ, जिंदगी की तलाश में हम मौत के कितने पास, एक काली काली आंखें, अरे मैं तो रास्ते से जा रहा था। तो आपको वर्सेटाइल होना पड़ेगा भैया, जितना भी आप बोलो। मैं वो एक किस्म के गाना नहीं है, ऐसा क्लासिकल गाना भी गाया मैंने, गजल भी गाया मैंने।
गजल तो जानते हैं हम।
आप तो जानते ही हैं, नशा वशा बहुत सारा, नजराना, नशील नशीली नजरीले और बहुत सारा, दो की दो घूंट, ऐसा कुछ नाम, बहुत सारा मेरा गजल एल्बम। छोड़िए गजल छोड़िए, माता जी के गाने, भगवा भजन कितने गाया हमने, और वो हिट भी हुए, टिप्स से निकला था।
हम्म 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 हम्म
आपको माता रानी का ध्यान धरिए कैसेट का नाम था, आपको याद करिए।
हम्म हम्म हम्म
वो एक नहीं है, बहुत सारा। अभी शिव जी का भी एक भजन मैंने गाया था कुछ दिन पहले, आ, उनका जो मंत्र है वो गाया था।
हम्म
तो ये जो आप कलकत्ता में जाओगे, अब जब मैं, मैं बंगाल का हूँ, बंगाल में मैंने नजरुल गीति गाया, टैगोर सॉन्ग गाया, द्विजेंद्र गीति गाया, पल्ली गीति गाया, बाउल सॉन्ग गाया,
हम्म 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 हम्म
आ, उसको बोलता है माझी का गाना गाया। तो हमने वहां पे सब गा के आया भैया। ये इतना आसान नहीं है करियर। आप सोचते हैं कि भाई आप मेरा कोई भी एक नजरुल songs उठा के आप सुन लीजिएगा कभी जिंदगी में अगर हो तो, कि देखना वो कितना टफ होता है गाना। Nazrul song is very tough, बहुत सारा बहुत सारा, एक नहीं।
जैसे कि हम्म
आपको मैंने श्यामा संगीत गाया, काली माता का गाना, एक लाइन गाने के लिए लोगों को पागल हो जाएंगे, इतना कठिन गाना था। पर आपको गा के नहीं बता, अभी गा के नहीं बता रहा हूं मैं, बट आपको नाम बता रहा हूं।
हाँ।
आप सब वो सब चीज आप एक मिनट में बंगाल में किसी को भी बोलेंगे वो दे देगा आपको।
हम्म
श्यामा संगीत, नजरुल सॉन्ग, टेगोरदा, द्विजेंद्र गीति, पल्ली गीति, फोक सॉन्ग, बाउल सॉन्ग, माझी का गाना, तर्जा।
हम्म
तर्जा होता था पहले, कवि का लड़ाई होता था ना, एक कवि दूसरे कवि से, वो हमारे बंगाल में भी था भयंकर, वो भी मैंने गाया।
हम्म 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 अरे वाह,
तो मैं ये बता रहा हूं आपको कि एक वर्सेटाइल होने के लिए इतना आसान काम नहीं है आपको।
सब चीज करनी पड़ेगी।
हाँ, लोग सोचते हैं कि Kumar Sanu आया, रोमांटिक गाना गाया, रोमांटिक सिंगर बन गया। No no, not like that. हमने जब यहाँ पे आए वो तो बहुत देर हो गया था, छियासी आप देख रहे हैं, उससे पहले जो पंद्रह साल, दस साल, बारह साल आप देखो, उसमें हमने क्या किया।
तो वो तपस्या अक्सर लोग नहीं देखते हैं, उनको उनको पता नहीं।
फिर उसके नहीं, वो तो वो तो लोगों को पता नहीं है, बंगाल के लोगों को पता है, इसलिए मैं बंगाल में लोग मेरे को इतना पूछते हैं, इतना प्यार करते हैं।
हाँ हम्म हम्म
बंगाल के लोगों को मालूम है कि ये क्या कर सकता है ये लड़का, तभी तो वहां पे बंगो विभूषण दिया हमको।
आपका एक हाँ, Correct correct.
तो क्यों दिया? Because of that. तो जो भी है,
नहीं नहीं, but you have been very well respected. देश ने आपको जो आज भी प्यार दे रहा है और जो सम्मान जैसे कि नेशनल लेवल पर, स्टेट लेवल पर, इंटरनेशनल लेवल पर आ, मुझे लगता है कि बहुत ही एक एक तृप्त जीवन रहा है आपका उस तरीके से।
इसीलिए मैं बोल रहा हूँ कि I am I am never unhappy.
हाँ,
Unhappy कम से कम हमारे करियर लेके मैं एक बार भी नहीं सोचता हूँ कि हमको क्यों नहीं गाना मिल रहा है।
फिर सानुदा ऐसा क्यों है? ये आपने बड़ी अच्छी बात बोली, क्योंकि अभी मैंने कुछ दिनों पहले आपका एक इंटरव्यू देखा जिसमें आप ये कह रहे हैं मुझे लोग प्यार तो बहुत देते हैं लेकिन इंडस्ट्री में काम नहीं देते।
नहीं, मैं बोल रहा हूँ आपको, हाँ हाँ हाँ, तो कोई बात नहीं, काम नहीं देता मैं तो तो एक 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 मतलब आपको कॉम्प्लेन किए, एक बोला कि भाई हाँ काम नहीं देते, हाँ, काम नहीं देते, ये तो बात तो सच है, मैं तो झूठ नहीं बोला कि प्यार बहुत करते हैं, रिस्पेक्ट बहुत करते हैं, लेकिन काम नहीं देता मेन स्ट्रीम में।
हम्म हम्म क्यों नहीं देते? हम्म यही मैं पूछना चाह रहा हूं, क्यों?
इसके पीछे इसके इसके पीछे इस, इसके पीछे बहुत सारा कारण है।
क्या आप इर्रेलेवेंट हो गए? हम्म
Singing is not the point, या मेरा voice is not the point, point is other, बहुत सारे थिंग है।
हम्म
एक हम हमारी बात करेंगे, हम बाकी लोगों का बात नहीं करेंगे। हमें बुलाने के लिए एक म्यूजिक डायरेक्टर के अंदर उतना दम होना चाहिए कि वो Kumar Sanu जैसा गाना बनाए, पहली बात तो ये है। दूसरी बात, उसके अंदर इतना गट्स होना चाहिए कि वो Kumar Sanu को गवाए। आप बात को समझा करिएगा। तीसरी बात यह है कि Kumar Sanu को गवाने के लिए उनको पेमेंट देना पड़ेगा, that is the main criteria.
हम्म
हमारा जो रेमुनरेशन है वो हमको देना पड़ेगा, एंड रेमुनरेशन देने से इज्जत की बात होती है। बिना रेमुनरेशन के जितना जो बारह सिंगर लाइन लगा के और बैठे हुए हैं कि भाई हमको खाली गवाओ, चांस दो, आपको चाहिए कुछ हम देते हैं आपको, लेकिन गवाओ। I am not that kind of thing. तो आपको अगर गाना गवाना है तो सोचो आपको कितना रिस्क लेना पड़ेगा। सबसे बड़ी बात, सबसे उसमें मेन चीज है पैसा। अरे हमारे यहाँ पे लाइन लगा के बैठे हुए हैं, अरे गला कौन सुनता है यार आजकल? वो शाउट कर सकता है, चिल्लाता है कि नहीं देखो, वो ऊंचा स्केल में जा सकता है कि नहीं देखो, और गला कैसे भी चलेगा, पतला हो। एक हीरो क्यों मार खा रहा है? हीरो का आवाज एक अच्छा आवाज है, अचानक पतला आवाज में उसका रोमांटिक गाना आया तो लोग ना इंटरेक्ट नहीं कर सकते, वो कनेक्ट नहीं होते कि ये बात कर रहा था, हाँ तुमसे मैं बहुत प्यार करता हूँ, अचानक ए करके गाना शुरू किया तो कैसे वो कनेक्ट करेगा आप बताइए। लोग पहले ही रिजेक्ट कर देते हैं कि भाई ये ये ठीक है गाया कोई किसी ने, बट उसके साथ, बट हमने जब शाहरुख खान डायलॉग बोल रहा है, शाहरुख खान के साथ जब आप गाना सुनोगे तो आपको लगेगा कि शाहरुख ही गा रहा है, ऋषि कपूर गा रहा है, या उस समय सलमान खान गा रहा है, या क्योंकि उनको वो उस तरह से वो ढलते थे। हीरो के जो एक्सपर्टीज था इसमें, जो अपने आप को किस तरह से वो ढलते थे, तो हम लोग भी उस तरह से ही गाते थे सिचुएशन के हिसाब से। हम तो गला चेंज तो नहीं करते, लेकिन उस एक्सप्रेशंस को हम लोग चेंज करते।
क्योंकि गाना जो है वो फिल्म का इंटीग्रल पार्ट होता था ना सानुदा, अब नहीं है।
हाँ, सिचुएशन के हिसाब से होता था।
हम्म अब कहाँ है?
अब तो जबरदस्ती डाल दिया जाता है, चल बहुत देर हो गया, अभी लोग बाहर बाथरूम नहीं गया बहुत देर तक, अब ये गाना डाल देता है और लोग बाथरूम करके फिर आ जाएगा।
हम्म
तो गाने को इस चीज़ के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है। तो मैं अभी थोड़ी देर पहले आपको यही बता रहा था कि
इसीलिए उनको लगता है कि Kumar Sanu से गाना गवाना जो है वो महंगा पड़ेगा।
तो महंगा महंगा पड़ेगा,
जब बाथरूम जाने के लिए ही गाना गवाना है तो किसी से भी गवा लो।
तो किसी से भी गवा लो। You got the my point. I mean मैं इधर देखो, मैं इधर किसी का बुराई करने के लिए नहीं बैठा आपके साथ, जो सच्चाई है थोड़ा बहुत तो सच्चाई बता रहा हूँ। लोग अगर समझे तो बहुत अच्छी बात है, I think कि लोग समझेंगे। देखिए हमारे इंडस्ट्री में अभी ना दो चीज़ बहुत कॉमन हो गया, आप लोग भी सुनना। एक है कॉम्प्रोमाइज़, एक है कॉम्प्रोमाइज़। कोई भी चीज़ में कॉम्प्रोमाइज़ करना, जैसा म्यूजिक डायरेक्टर को अगर आप पावर नहीं दोगे कि भाई म्यूजिक आपका डिपार्टमेंट है, आप इस डिपार्टमेंट को संभालिए, आप इस डिपार्टमेंट को देखिए आपको क्या चाहिए और क्या नहीं चाहिए। मेरा सिचुएशन ये है कि हीरो रोते हुए जा रहा है या हीरोइन रो रहा है, दोनों बिछड़े हुए हैं, सिचुएशन बता दिया, म्यूजिक डायरेक्टर उसके ऊपर काम कर रहा है, आप उसको फ्रीडम दो।
हम्म हम्म
मैं बोला ना, first point is compromise.
Hmm
Compromise मतलब आपको फ्रीडम दिया नहीं जाएगा, आपको जिस तरह से कहा जा रहा है उस तरह से ऐसा करो, हमको ये चाहिए।
वैसे करो। और वो कोई वो कोई कंप्यूटर की पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन पर तय कर देगा।
ये तो आ रहा है, फिर मैं उसमें ही आ रहा हूँ।
हाँ।
अभी आपको वो बोलेगा कि भाई हमने ये गाना बनाया, ये गाना बनाया, कुछ ना कहो गाना बनाया। अभी पंचमदा को अगर आके बोले कि ये फलाना को गवाइए, उसको गवाइए, इसको गवाइए, पंचमदा बोलेगा ना वो Kumar Sanu को चाहिए इसमें, हमको Kumar Sanu चाहिए और Kumar Sanu ही गाएगा। ये गट्स अभी के म्यूजिक डायरेक्टर में है नहीं। दूसरी बात है इंटरफेरेंस। मैं आपको बोल रहा ना इंटरफेरेंस, ये पहला पॉइंट है compromise, and second point is interference. Interference story में कैंची, इनका डायलॉग ज़्यादा हो रहा है, हमारा डायलॉग कम हो रहा है।
हम्म
जिन हीरो का पावर ज़्यादा है वो अपना सोचेगा, आगे वालों को आने नहीं देगा। जिन हीरोइन का पावर है वो अपना सोचेगा। अभी हीरो बोलेगा कि इस सिंगर से गवाओ, अब प्रोड्यूसर बोलेगा इस लड़की से गवाओ, अब वो बोलेगा। ये जो इंटरफेरेंस है, तो आपने म्यूजिक को किस जगह पे लेके गया जहां पे नो फ्रीडम, आपका कोई बात ही नहीं है, जो गट्स नहीं है, जो आप बोल सकते हो कि भाई ये मेरा बच्चा है, मैं जो गाना बनाया ये मेरा बच्चा है, ये किसके हाथ में सुरक्षित रहेगा ये मैं पिताजी होके मैं तय करूंगा,
हम्म
इसका फ्रीडम आपको देना पड़ेगा।
हम्म
Can you give that thing now?
बहुत बहुत interesting point.
Nobody can give this thing now. आज की जो इंडस्ट्री है ये कोई देगा ही नहीं आपको कि भाई म्यूजिक का डिपार्टमेंट आपका है, म्यूजिक का डिपार्टमेंट आपका बोल दिया, बोल के इस पीछे से सब सारा छः आठ उंगली एक साथ रेडी है।
हम्म
ए, नहीं नहीं ये गाना पसंद नहीं आ रहा है, नहीं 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 ये वो सिंगर ना ना ना, उनका कोई मनमती सिंगर होगा या उनके लॉबी में जो सिंगर्स है उस सिंगर को बोलेगा कि इससे गाओ आप।
हम्म और ये लोग कौन होते हैं? प्रोड्यूसर्स, डायरेक्टर्स, एक्टर?
सबका अलग अलग, सब आपका सबका अलग अलग लॉबी है भैया, आपका अलग अलग गोला है एक एक, उस गोले में जो लोग है वो लोग ही सब भोला बनेगा। तो ये जो चीज़ें हैं इस चीज़ के लिए हम कम गा रहे हैं। Now you got the point क्या हम कम गा रहे हैं, क्योंकि हमें लेने के लिए उनको बहुत उदार होना पड़ेगा। एक तो सही इज्जत देना पड़ेगा, एक सही पेमेंट देना पड़ेगा, एक सही कंपोजिशन होना पड़ेगा, एक अच्छा लिरिक्स होना पड़ेगा, उर्दू शायरी जिसमें होना चाहिए। तो इसके लिए आपको तो एक Kumar Sanu को लेने के लिए इतना झमेला यार, छोड़ा हटाओ उसको, है ना हमारे पास यहाँ पे कुमार पानू है, उससे गवा लेते हैं। <laughs>
<laughs> और वो भी बहुत कम दाम में मिल जाएगा।
दाम उल्टा दे रहे हैं सर, एक गाना गवा दीजिए सर, मैं आपको टीवी प्रेजेंट कर रहा हूँ, आपको गाड़ी प्रेजेंट कर रहा हूँ, ऐसा बहुत सारे है वहाँ पे।
हाँ हाँ हम्म हाँ, My goodness, ऐसे में कहाँ क्रिएटिविटी कहाँ जाएगी?
तो जो
आप सोचिए एक चीज सानुदा, आपको लगता है एक दौर था जब कैसेट पे या कहीं भी उस फिल्म का म्यूजिक डायरेक्टर कौन है उसका नाम बहुत प्रमुखता से लिखा रहता था।
यही बात है, यही बात है, लिखा ही जाता है, था, था
अभी सिवाय ए आर रहमान के, जो कि बहुत सिग्नेचर स्टाइल है उनका म्यूजिक डायरेक्शन का, हाँ, तो आपको लगता है म्यूजिक इतना इरेलीवेंट हो गया है, जबकि करोड़ में उसके व्यू जाते हैं और लोग सुनते हैं।
किसी का <laughs> किसी का नाम लेने की जरूरत ही नहीं है, किसी का नाम लेने की जरूरत नहीं है। सेकेंडरी म्यूजिक को सेकेंडरी कर दिया तभी तो म्यूजिक पिक्चर पिक्चर का ये हाल है अभी। You can say anything about that कि भाई म्यूजिक जो एक बड़ा क्राइटेरिया था, एक टेरिटरी था, म्यूजिक से पैसा अर्न करके लोगों ने फिल्म बना लेते, उस पैसे से फिल्म बना लेते थे,
हम्म
म्यूजिक के पैसे से फिल्म बना लेते थे, इतना पैसा म्यूजिक से मिलता था। आज अगर कोई कंपनी आपको दया करेगा कि आपका म्यूजिक, चलिए आपका म्यूजिक मैं ले लेता हूँ, आप इतना रखिए advertisement के लिए और प्रमोशन के लिए इतना पैसा चाहिए, मतलब म्यूजिक भी दो साथ में ये सब पैसा भी दो, तो कहाँ से अच्छा बनेगा म्यूजिक, आप बताओ ना। और जब आर्ट की बात कर रहा है, जब इंटरफेरेंस और जब कॉम्प्रोमाइज़ होता है तो वहाँ पे आर्ट नहीं रहता है, वहाँ पे आर्ट का कोई जगह ही नहीं है, आर्ट रह ही नहीं सकते वहाँ पे।
आर्ट के लिए आपको फ्रीडम देना पड़ेगा, एंड आर्ट के लिए आपको ऐसा फ्रीडम देना पड़ेगा कि वो इंसान जिस फील्ड में भी है वो क्रिएट कर पाए। आर्ट के रिलेटेड है क्रिएट, क्रिएटिविटी।
हम्म
अगर क्रिएट नहीं कर पाया तो that is not art. कोई भी चीज़ हो, आप कॉमेडी भी कर रहे हो, आप अच्छी तरह से कपड़ा बना रहे हो, दर्जी हो, हाँ, आपका नहीं, आपका क्रिएटिविटी, that is art.
ये भी आर्ट है। हम्म
आपने ऐसा एक कुर्ता बनाया जिसको देख के पांच लोग अच्छा बोल रहा है, that is art. वो क्रिएटिविटी के माध्यम से ही वो आर्ट आता है, आर्ट का प्रतिफलित होता है। तो ये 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 चीज़ को कितने लोग समझते हैं, कितने लोग समझते हैं। तो अभी ये जो कॉम्प्रोमाइज़ एंड इंटरफेरेंस हो गया, इसके वजह से बड़े बड़े फिल्म मुँह के बल गिर रहे हैं। अगर सौ फिल्म बनता है उसमें एक या दो फिल्म हिट होता है, ऐसा क्यों? और पहले हमारा तीन सौ फिल्म बनता था, उसमें से दो सौ अस्सी फिल्म हिट होता था।
हम्म नहीं, लेकिन अब और भी माध्यम है ना, अब जैसे ओ टी टी भी है आपके पास।
वो तो छोड़ ही दीजिए, आपको पहले पैसा मिल जाता है ना, ओ टी टी प्लेटफॉर्म है, एंड then आपको ये है, क्या बोले, बहुत सारा कॉर्पोरेट कंपनीज है।
हाँ। हम्म
<laughs> कॉर्पोरेट कंपनीज तो मेरे को कैसा बेवकूफ़ लगता है इन लोगों को कि किसी का नाम सुन के ही पहले ये पैसा दे देते हैं।
हम्म
बोलते अरे बहुत, अरे देखो तो सही ये पिक्चर कैसा है यार, उसका कोई स्टोरी है कि नहीं, उसका क्या दम है।
नाम पे पैसा फेंक दिया।
हाँ, पहले ही पैसा फेंक दिया कि भाई हमारा नाम रहना मांगता है, और तेरा चार लोग देखेगा नहीं। मैंने एक पिक्चर का नाम लेने को मेरे को शर्म आ रहा है, मैं कुछ दिन पहले रिलीज़ हुआ था, मैं हॉल में गया था देखने के लिए, तीन लोग नहीं थे, एक पूरा हॉल में तीन लोग,
कौन सी फिल्म?
नहीं बोलूँगा भाई नाम, वह हाल ही का दो हफ्ता तीन हफ्ता पहले रिलीज़ हुआ था।
अच्छा। <laughs> हाँ। हम्म हम्म
तो अब बताओ, अब इसको जो बोलता है ना कि हम हम गुस्से की बात नहीं कर रहे हैं, क्योंकि I am busy, I have no problem. मैं जिस तरह से टाइगर की तरह जी रहा था उस समय, आशिकी के समय, आज भी टाइगर की तरह जी रहा हूँ। आप सोचो ना कितना आदमी का हिम्मत होता है कि हम अपने
सानुदा, मुझे ये बताइए, आपको कभी कठिनाई का सामना नहीं करना पड़ा है? अगर आप इस तरीके से जब बात करते हैं, आ, क्या आप ऐसे ही डायरेक्टर के सामने भी बात करते हैं?
बहुत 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 आज भी, हाँ हाँ, I don't bother about anybody, I don't don't bother about anybody.
music director को भी आप ऐसे ही बोल देते हैं हम्म कि मुझे ये सुर पसंद नहीं है?
देखो अगर, हाँ हाँ, बहुत बार, बहुत ऐसे कितने गाने छोड़ दिया मैंने।
जैसे किस म्यूजिक डायरेक्टर को बोला आपने?
अभी अभी हाल ही में, कल कल का ही बात है, कल इधर बैठे मेरे को गाना भेज दिया उन्होंने, मैंने उसको बोला this is not my type of song, चिल्लम chilli ये वो सब, मतलब आपके लिए रोमांटिक गाना सोच के भेजा। हमने no, I am not going to do that, आपको मेरा कुछ ये नहीं है, आप मेरे टाइप का गाना बनाएंगे तो फिर मैं डेफिनेटली गाऊंगा।
इसीलिए अब आप खुद गाना बनाने लगे हैं।
हाँ,
उस पर किस तरीके का रिस्पॉन्स है?
ट्रीमेंडस रिस्पॉन्स, आप तो देखो तो सही।
हम्म।
मैं मैं तो भाई आपको क्या बताऊं, आप Kumar Sanu, the Kumar Sanu official मेरा youtube चैनल का नाम है।
अरे वाह, अरे वाह भाई, सब लोग सब्सक्राइब करें जिन्होंने नहीं किया है।
हाँ हाँ ठीक है, वो आपकी मर्जी, बट आपको अच्छा गाना अगर सुनना है तो definitely I am I am I am giving the guarantee कि हर हफ्ता दस दिन में एक गाना जो नाइन्टीज़ फ्लेवर का है and good lyrics and good singing definitely.
हाँ। हम्म। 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 hmm.
अभी एक एक तारीख को या उनतीस तारीख को एक रिलीज़ होगा, मेरा एक साधना सरगम के साथ एक डुएट है, एक गाना रिलीज़ होगा, आप खाली सुनना क्या कैसा गाना है, अमेजिंग।
हम्म। हम्म।
सो सो अठारह तारीख को एक गाना रिलीज़ किया मैंने, ये एटीन को, अब ये उनतीस या एक तारीख को एक गाना और रिलीज़ होगा।
अच्छा। हाँ, मैं सुनूंगा, मैं सुनूंगा।
तो ये मेरा गाना चलता ही रहेगा। और ये अठारह को जो रिलीज़ किया तो लोग बोल रहे हैं, हर एक गाना निकलने से बोलते कि ये गाना सबसे बेस्ट है, और कल अठारह तारीख के गाना बोलते कि आज तक जितना गाना वो उसमें बेस्ट है ये गाना।
<laughs> हाँ, ये उसमें बेस्ट है। हाँ।
ये होना चाहिए।
हाँ।
जैसे आशिकी निकला, उसके बाद साजन निकला तो बोलता अरे साजन का गाना बेस्ट है।
हम्म।
जैसे ही सड़क निकला, सड़क का गाना बेस्ट है। ऐसे ही समझ दिल है कि मानता नहीं निकला, उसके गाना तो बेस्ट है।
ये तो लोग कह रहे हैं, आपके हिसाब से आपका बेस्ट गाना कौन सा है?
अब नहीं, इसमें हमको देखो सब गाना हम खुद ही गाया, हम खुद ही चूज़ किया, सो हर एक किसी एक के बारे में बोलने से देखो इसमें गाना बहुत कुछ लिरिकली बहुत पावरफुल होता है। हमारे गाने जो है लिरिकली बहुत पावर होता है।
अब आपने वो नाइनटीन फोर्टी टू लव स्टोरी का बताया था, वो जैसे के अलग अलग वर्जन, अद्भुत।
एक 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 नहीं एक हाँ हाँ, तो मैंने वही बोला कि एक छोटा सा एक गाना मेरा इसमें है, लोग बोल रहे हैं कि आप उसको लंबा करके बनाइए, ये करिए। उसमें एक गाना है जिसमें मैंने बोला शुरू में कि मेरे जैसा नहीं मिलेगा मेरे बाद ज़माने में, मेरे जैसा नहीं मिलेगा मेरे बाद ज़माने में, उमर तेरी ढल जाएगी मेरा इश्क़ भुलाने में।
हम्म। हम्म।
ये एक ना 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 लिरिकल लिरिक्स के लिए लोग हैं हमारे सब, बहुत सारे उर्दू शायरी लिखने वाले लोग हैं, मोहम्मडन लोग हैं, मेरा दो तीन लोग हैं, म्यूजिक डायरेक्टर भी है, एंड सबको लेके मैं काम करता हूँ क्योंकि आ, हाँ ये मेरा ओन, ये इसका होल एंड सोल राइट मेरा है, मैं खुद करूँगा।
इसके लिरिक्स आपने लिखे हैं? हाँ। हाँ। हम्म। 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 But this is your own. Sanu da, वेरी इंटरेस्टिंग आपने ये बात बोली, क्योंकि आपको लोकप्रियता ज़रूर किसी और के लिए गाना गा करके मिली हो, लेकिन अब आप अपना खुद का काम कर रहे हैं और सब कुछ आप खुद मालिक हैं।
यस, खुद का प्रोडक्शन है।
आपको लगता है ये इस जनरेशन में तकनीक की सबसे बड़ी उपलब्धि है कि आज की डेट में अगर कोई सही में टैलेंट है उसके अंदर, तो वो किसी बड़े टाइटल का मोहताज नहीं है?
ये आपने तो उत्तर उत्तर ही बता दिया, आपने क्वेश्चन में आंसर बता दिया, आपने बहुत अच्छा बोल दिया कि अगर आपके अंदर वो दम है और आपने अगर एक जगह हासिल किया, उसके बाद आप समाज को देने का काम करो।
हाँ। हम्म।
आप एक सेलिब्रिटी बन गया ना, अभी आप समाज को देने का काम करो।
हम्म। हम्म।
तो वो देने के लिए आप कुछ तो करो। तो हमारा जो फील्ड है हम उसमें ही कर रहे हैं।
हम्म।
हमने बोला भाई बहुत सारे गाने निकल रहा है, सब कुछ नहीं है, आ, आपको मैं बताता हूँ।
हाँ।
मेरे जैसा नहीं मिलेगा मेरे बाद जमाने में, उमर तेरी ढल जाएगी मेरा इश्क़ भुलाने में। तो सोचिए इसके बाद वाला लाइन है, तुमने मुझको दागा दिया है, तुमने मुझको दागा दिया है, तुम भी धोखा खाओगे, बड़ा पछताओगे, बड़ा पछताओगे, लेके मेरा नाम हजारों अश्क बहाओगे।
हम्म। बहुत खूब, बहुत खूब।
तो ये जो है देखिए, अब लिरिकली कितना पावर पावरफुल है, एक रोमांटिक साइड है लेकिन लिरिकली कितना पावरफुल है और कॉम्पोजिशन कितना अच्छा है,
हाँ। हम्म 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 हम्म
ये छूता है फट से। तो मैंने ये अमेरिका में हमको स्टेज पे गाना पड़ा, मालूम है, स्टेज पे हमारे youtube चैनल का गाना गाना पड़ा।
हम्म। अरे वाह।
तो मतलब सोचिए कि लोगों को कितना पसंद आ रहा है गाना।
हाँ, लोगों को पसंद आ रहा है।
तो ये बात मैं बोल रहा हूँ कि भाई हम जब हमारे हाथ में जो चीज़ है उसको तो हम ठीक कर सकते हैं, जो हमारे हाथ में नहीं है वो हम कर नहीं सकते और छोड़ देते हैं, भाई जाओ।
हाँ हाँ, उसको हम छोड़ देते हैं। सनुदा, आपको अभी आपने गाया तो मुझे एकदम से याद आया, आपका मजाक भी बहुत उड़ा। जैसे बीच में वो चैनल we या किसी में एक सिंपू सर थे, उनका एक कॉमिक था जिसमें उन्होंने बोला कि भाई Kumar Sanu की तरह गाना है तो गाने में वाइब्रेशन डालो।
<laughs>
<laughs> इसको नहीं, ये भी देखिए कदरदान है। अब आपकी आपकी जो तरीका है गाने का उसको पिक कर रहे हैं।
देखो देखो जहां
आपको पता है इसके बारे में कि जो लोग कहते हैं कुमार दा ऐसे वाइब्रेट करके गाते हैं?
मालूम, बिल्कुल बिल्कुल, किसी ने किसी ने बोलता है कि नाक से गाते हैं, ही ही, मैंने कभी हम हे हे ऐसा करके गाया भैया, आप लोग ही बताओ, हमने गाया हे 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 हे, इसमें हे हे ऐसा कुछ आया?
हाँ।
आप बोलते हैं नाक से गाया तो क्या मैं कुछ नहीं कर सकता, इसको तो एग्जाम नहीं कर सकता, जिसका जो थिंकिंग है I can't change that. But एक बात बताओ, जो है नाम वाला वही तो बदनाम है।
हम्म
आपको एक सौ में से दो लोग तो मिलेगा ही जो टांग खींचने या आपका बुराई करने के लिए वो कई कसर नहीं छोड़ेगा।
हम्म
अभी क्या होता है कि इसमें डिवाइडेशन हो गया,
हम्म
जैसा मोहम्मद रफ़ी साहब किशोरदा में होता था, इतना बेवकूफ़ी है ये, हर एक ने अपना अलग अलग अपना अपना जगह बनाया, तो इसमें तुलना होता ही नहीं है।
हम्म हाँ हम्म हम्म।
लेकिन लोग तुलना करते थे, वो बेवकूफ़ लोग थे जो तुलना करते हैं।
हम्म। तुलना आपकी उदित जी से।
हाँ, मेरे साथ उदित का हो सकता है, मेरे साथ किसी का भी हो सकता है, मेरे का आ, मेरा कुछ फैंस मेरे फेवर में है, कुछ फैंस मेरे अगेंस्ट में है।
हम्म
कुछ फैंस मेरा आ, मेरा है, कुछ फैंस किसी और का होगा, तो डेफिनेटली हमको कोसते रहेगा कि असल में मन ही मन में वो बोलेगा कि इतना अच्छा गा क्यों दिया हरामजादा, <laughs> तो इतना अच्छा क्यों गा दिया। तो कोई बात नहीं बेटा, हम हम उसको माइंड नहीं करते, आप लोग लड़ते रहो, कोई बात नहीं है। लेकिन हमको जो हमारा ड्यूटी है, जो हमारा कर्तव्य है, हम उसमें से कोशिश करते हैं कि थोड़ा बहुत भी हम अगर पब्लिक के लिए कर पाए तो I think एक सोशल लाइबिलिटीज़ जो होता है हर एक सेलिब्रिटीज़ का, तो वो हम करने का कोशिश करेंगे और करते ही रहेंगे।
मेरा आखिरी सवाल अब ये सोशल लाइबिलिटी के पॉइंट पर ही है।
जी बिल्कुल।
देखिए, आर्टिस्ट से और ख़ास तौर से हॉलीवुड के जो सितारे हैं, इंग्लिश फिल्म इंडस्ट्री के सितारे हैं, हम देखते हैं कि वो अपनी सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ के बारे में बड़े जागरूक रहते हैं और वो अपनी political रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ या political आइडियोलॉजी को छुपा के नहीं रखते।
भयंकर। ना, हम्म,
मैं जैसा हूं वैसा हूं। मैं मेरिल स्ट्रीप ने अगर कुछ पॉइंट प्रूव करना था तो कर दिया।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
आपको लगता है हिंदी फिल्म इंडस्ट्री अभी इतनी इवॉल्व ही नहीं हुई है कि वो एक political पॉइंट रखने की सोचे भी, जबकि वो गानों में आ सकता है।
हम्म,
आप सोचिए, ये तो एक्सप्रेस करने का मीडियम है और इसमें ही सबसे पहले जो खामोशी आती है वो है आर्टिस्ट से, जब भी कोई चीज होती है,
इसके लिए आपको बेबाक होना पड़ेगा, आपके अंदर वो हिम्मत होना पड़ेगा कि आप सच को बोल पाओ,
और उसके जो परिणाम है उसको झेल पाओ।
उसको झेल पाओ। करेक्ट बात कहा।
हम्म
ये उसके परिणाम मैं झेल रहा हूँ, मैं झेल रहा हूँ, मैं सच बोलूँगा, बोलते ही रहूँगा। I don't bother about कि भाई कौन हमको काम देगा नहीं देगा, बाहर में जाए, काम नहीं दिया तो तेरा नसीब खराब है, हमको कुछ नहीं है, हमें तो लोगों ने अप्रूव कर दिया, तो अभी this is your part, अगर तुम तुम्हारा नहीं करना है तो तुम्हारा बैड लक है।
हम्म हम्म पर सानुदा, ये तो इंडस्ट्री के लोगों के खिलाफ बोलने वाली बात है। मैं कह रहा हूं मेकिंग अ political point.
नहीं, इंडस्ट्री के इंडस्ट्री के लोगों के खिलाफ बोलने वाली बात ये नहीं है, ये बात है कुछ चंद लोगों के बारे में, हम सबके बारे में नहीं बोल रहे हैं, कुछ चंद लोग, ऐसे अच्छे लोग भी इंडस्ट्री में।
हम्म
अभी इतना देर तक जो बात कर रहा है, अभी अभी तक Kumar Sanu, मैं अभी तक चालीस साल के बाद भी गाना गा रहा हूँ, अब तो कुछ तो लोग तो है रे भाई,
सही बात।
कुछ चंद लोग जो है, जो लोग they are very genuine, they are very मुंहफट, स्पष्ट वक्ता।
हम्म
अभी क्या है कि इसमें अभी इतना ज़्यादा मतलब लोग अपने बारे में सोचने लगे ना
हम्म
कि भाई हम ये करेंगे तो उसका क्या होगा रिपरकशन, उसके बारे में ज़्यादा सोचते हैं कि अगर हम ये बोल दिया तो उसके अगेंस्ट में क्या क्या हो सकता है, उसके एक छक बनाओ,
हम्म कोई मैनेजर बताता होगा ना, कोई मैनेजर या कोई पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन पे बैठ के बताता होगा कि ये ये मत बोलिए, इससे वो नाराज हो जाएंगे।
जहाँ पे ये मत बोलिए, ये मत बोलिए, वो मत बोलिए, तो मतलब अपना कुछ ओपिनियन ही नहीं है, आपका कुछ उसूल ही नहीं है।
हाँ।
You don't have any उसूल, एनी आपका कोई मतलब कुछ नहीं।
पर दादा ये तो ये तो इंडस्ट्री की बात हो गई। आप उसूल कह रहे हैं, उसूल जो है वो सैद्धांतिक रूप से आप समाज को किस तरीके से देख रहे हैं और समाज के बारे में बोल रहे हैं या नहीं, ये ये तोहमत भी Hindi film industry, music singers, directors directors सब ने उठाई है कि जब भी समाज में कुछ होता है तो एकदम से चुप पकड़ लेते हैं, वो अपना काम से काम मतलब रखते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल।
जैसे अभी आरजी कार हॉस्पिटल में कोलकाता में रेप हुआ,
अभी कोलकाता का मैं आपको बता रहा हूँ, मैं आपको बता रहा हूँ कोलकाता का नहीं, कोलकाता का आर्टिस्ट में कोलकाता का जो कांड हुआ उसमें हमारे बॉलीवुड नहीं, वो टॉलीवुड बोलता है उसको, हाँ टालीगंज वाला, टॉलीवुड के कौन सा लोग आए बाहर निकल के, मेरे को एक जन का नाम बोलिए, ये लोग कोई रिस्पॉन्स नहीं दिया।
कितने आर्टिस्ट बोले आप बताइए? हम्म ये क्या डर है जिसकी वजह से?
डर है, हम बोलेंगे तो उसके बाद क्या होने वाला है। ये जो बाद वाला सोच, ये इन लोगों को खाए जाते हैं। इनके अंदर कोई मनुष्यत्व, कोई गार्ड्स, कोई हिम्मत कुछ है ही नहीं
मतलब सोचिए, रेप एंड मर्डर पर बोलने पे आपको इतनी अगर तकलीफ होगी।
ना। आपको शर्म आ रहा है, आप सोचो इसमें शर्म आ रहा है। मैं तो पहला दिन ही पोस्ट कर दिया था, मैंने पहला दिन ही मेरा सब इंस्टाग्राम फेसबुक सब उठा के देख लीजिए आप। देखो जो सच है उसको बोलना पड़ेगा भाई, नहीं तो आपके घर तक आ जाएगा वो वो झूठ।
हम्म हम्म
वो झूठ आपके घर में जिस दिन आके दस्तक देगा ना, तो फिर उस दिन आपको पता चलेगा कि हमने क्यों नहीं सच बोला था उस समय। नहीं तो कुछ तो एक होता है बात, लेकिन आपके घर तक जब ये दस्तक देगा तब आप कहाँ जाओगे बच के। ये हम कलकत्ता के दर्शक को भी बोल रहे हैं कि भाई ये समय इसको एक्सेप्ट नहीं करने का, सुनने का नहीं, इसका विचार चाहिए ही चाहिए। सो इस समय अगर आप विचार नहीं करोगे तो आगे आपका घर में ये घुसेगा, तो इसके लिए आप तैयार रहिए।
सानुदा, अद्भुत बातचीत रही पूरा जीवन काल, और आपको एज अ ह्यूमन बीइंग समझने का ये जो मौका मिला है वो मैं अपने आप को खुश नसीब समझता हूँ।
आपने क्वेश्चन भी बहुत अच्छा किया जिसकी वजह से हमको बोलने का मौका मिला ना, ये भी तो बड़ी बात है।
Thank you Kumar Sanu ji, thank you sir, thank you.
Sanket ji thank you, thank you.